हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज हम आपको डी फार्म सेकेंड ईयर का subject pharmacy law and ethics, जिसका चैप्टर नंबर 4 पढ़ाएंगे। दोस्तों, अगर आपने pharmacy law and ethics का chapter number first, chapter number second और चैप्टर नंबर थर्ड नहीं देखा है तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ से उन चैप्टर्स को पढ़ लीजिए। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करके ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के पास शेयर कर देना। अगर आपको मेरे व्हाट्सएप ग्रुप से ऐड होना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, वहाँ से जाकर आप ज्वाइन हो जाइए। ज्वाइन होने के लिए आपको वन नाइन्टी नाइन रुपये का पे करना होगा, उसके बाद आप ज्वाइन हो जाएंगे। तो दोस्तों, जो आपका चैप्टर नंबर थर्ड था ड्रग एंड कॉस्मेटिक एक्ट 1940, उसको हमने बहुत अच्छे से कवर किया और उसमें जितने भी टॉपिक थे उनको हमने सबको पढ़ाया है। अगर आपने नहीं देखा है तो आप पहले थर्ड वाला चैप्टर पढ़ लीजिए जाकर। और जो आपका फोर्थ चैप्टर है, ये थोड़ा छोटा चैप्टर है, यानी इसमें ज़्यादा थ्योरी नहीं है, तो इसको कोशिश करेंगे एक ही वीडियो में कवर करने की। तो आपका चैप्टर नंबर 4 है narcotic drug and psychotropic substance act 1985। दोस्तों, जो नारकोटिक ड्रग्स होती हैं, जो नशा वाली ड्रग्स होती हैं, उनको रोकने के लिए और साइकोट्रॉपिक जो सब्सटेंस होते हैं उनके इंपोर्ट एक्सपोर्ट को रोकने के लिए एक एक्ट तैयार किया गया। और वह एक्ट कब तैयार किया गया? 1985 में। तो उसी एक्ट के बारे में आपको पढ़ना है इस वीडियो के अंदर और आपको अच्छे से समझना है। तो क्या है आपका नारकोटिक और साइकोट्रॉपिक एक्ट? देखिए, the narcotic drug and psychotropic substance act 1985 जो आपका एक्ट है वह आपका कब बना था? 85 में बना था। इस एक्ट को इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा तैयार किया गया। जो आपका नारकोटिक साइकोट्रॉपिक सब्सटेंस जो एक्ट बना था उसको इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा बनाया गया है। यह इंडिया के अंदर नारकोटिक ड्रग के कल्टीवेशन को रोकने, यानी जो नारकोटिक ड्रग्स हैं उनका जो कल्टीवेशन होता है, जैसे ओपियम की खेती होती है, उसको रोकने के लिए और मैन्युफैक्चरिंग को रोकने के लिए, जो इंडस्ट्रीज़ में मैन्युफैक्चरिंग होती है नारकोटिक ड्रग्स की और जो साइकोट्रॉपिक सब्सटेंसेस की मैन्युफैक्चरिंग होती है उसको रोकने के लिए, प्रोडक्शन यानी इंडस्ट्री से ट्रांसफ़र करना, यानी जो भी मटेरियल है उसको मार्केट में लाना, उसको रोकने के लिए, सेल, परचेजिंग, ट्रांसपोर्ट और स्टोरेज को रोकने के लिए यह एक्ट बनाया गया। दोस्तों, इस एक्ट में बताया गया कि जिस पर्सन के पास लाइसेंस होगा वही पर्सन नारकोटिक ड्रग की कल्टीवेशन कर सकता है, स्टोरेज कर सकता है, मैन्युफैक्चरिंग कर सकता है और उनकी सेल कर सकता है। और जिस पर्सन के बाद, यानी जो भी पर्सन है उसके पास अगर लाइसेंस नहीं है तो वह इस प्रकार की कोई भी एक्टिविटी नहीं कर सकता। 1985 से इंडिया के अंदर क्या था, जिसके पास लाइसेंस नहीं होता था वह लोग भी नारकोटिक ड्रग का ट्रांसफ़र करते थे और उनकी कल्टीवेशन यानी खेती करते थे और उनको स्टोर करते थे अपने घरों में। बट जब आपका 1985 में एक्ट आ गया तो उसके बाद से जो नारकोटिक और साइकोट्रॉपिक सब्सटेंस हैं उनकी स्टोरेज पर, उनकी परचेजिंग पर, उनके इंपोर्ट एक्सपोर्ट पर बहुत ज़्यादा रोक लगी है। तो इस प्रकार से दोस्तों जो आपका 85 वाला जो एक्ट है, 1985 वाला जो एक्ट है, इसके बारे में क्या है कि आप नारकोटिक जो भी ड्रग होती हैं और जो भी साइकोट्रॉपिक सब्सटेंस होते हैं उनकी मैन्युफैक्चरिंग, सेल, परचेजिंग, ट्रांसफ़र और स्टोरेज को रोकने का वर्क करता है जो आपका एक्ट है। उसके बाद इस एक्ट का ऑब्जेक्टिव क्या है, यानी जो आपका एक्ट बनाया गया है इसका उद्देश्य क्या है। तो पहला पॉइंट है narcotic drug and psychotropic substances को रेगुलेट करने के लिए। रेगुलेट का मीन्स यानी जिनके पास लाइसेंस है वही नारकोटिक ड्रग और साइकोट्रॉपिक सब्सटेंसेस को बेच सकते हैं। और उसके बाद सेकंड पॉइंट है, इसमें लाइसेंस सिस्टम बनाया गया है जो सेंट्रल एंड स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा दिया जाता है। यानी आपको, यानी सेंट्रल का मीन्स होता है यानी जो आपके सेंट्रल यानी पूरे इंडिया के अंदर जो भी गवर्नमेंट होती है वह लाइसेंस देने का वर्क करती है। और जो स्टेट गवर्नमेंट होती है, अगर आपको स्टेट के अंदर इंपोर्ट एक्सपोर्ट करना है तो दोस्तों आपको स्टेट गवर्नमेंट का लाइसेंस लेना पड़ेगा। अगर आपको इंटरनेशनल ट्रांसपोर्ट करना है तो आपको सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा जो लाइसेंस दिया जाता है उसके माध्यम से आप ट्रांसफ़र करते हैं। अगर आपके पास सेंट्रल गवर्नमेंट का लाइसेंस नहीं है तो आप ना तो साइकोट्रॉपिक और narcotic ड्रग का ट्रांसफ़र कर सकते हैं, ना मैन्युफैक्चरिंग कर सकते हैं और किसी भी प्रकार की कोई भी एक्टिविटी नहीं कर सकते हैं। और थर्ड पॉइंट है, अवैध तरीके से narcotic drug and psychotropic substances को बेचने से रोकने के लिए ये लॉ बनाया गया। जो आपका लॉ का मतलब यानी इसमें कुछ नियम दिए गए हैं उनको फॉलो करना होता है। तो जो आपका जो एक्ट तैयार किया गया है ये जो अवैध तरीके से नारकोटिक और साइकोट्रॉपिक सब्सटेंसेस को जो बेचा जा रहा है उनको रोकने के लिए ये एक्ट तैयार किया गया है। तो जो आपका 1985 वाला एक्ट है उसका यह उद्देश्य है। हमने कुछ पॉइंट्स में इसको लिखा है और अच्छे से डिफाइन भी किया है। अगर आप इसको एक बार देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा और अच्छे से आप इसको तैयार कर सकते हैं। फिर बात करते हैं आपका जो सिलेबस है। सिलेबस में आपका एक डेफिनेशन वाला ऑप्शन दिया गया होता है कि इसके बारे में आप जो भी एक्ट पढ़ रहे हैं उसमें जो भी इम्पोर्टेंट डेफिनेशन होती हैं उनके बारे में आपको नॉलेज दी जाए। तो इसलिए हमने कुछ डेफिनेशन रखी हैं। पहली डेफिनेशन है narcotic drug.
यानी नारकोटिक ड्रग क्या होती है। नारकोटिक ड्रग वह ड्रग होती हैं जो सीएनएस को डिप्रेस करती हैं, जो सेंट्रल नर्वस सिस्टम को डिप्रेस करती हैं। इन ड्रग का यूज़ करने के बाद स्लीप आती है। जब आप नारकोटिक ड्रग का यूज़ करेंगे तो पर्सन को स्लीप आती है। इनके एग्जाम्पल हैं कोका लीव्स, ओपियम हो गया और पॉपी स्ट्रा जो होता है आपका नारकोटिक के अंदर आता है। उसके बाद साइकोट्रॉपिक सब्सटेंस क्या होते हैं, यानी इन ड्रग को मूड स्टेबलाइजर ड्रग भी कहा जाता है। जो आपकी साइकोट्रॉपिक सब्सटेंसेस होती हैं इनको मूड स्टेबलाइजर ड्रग भी कहा जाता है। इन ड्रग का यूज़ करने के बाद पर्सन का मूड एंड बिहेवियर चेंज हो जाता है। अगर पर्सन डिप्रेशन में होता है तब वह पर्सन ठीक हो जाता है, उसका मूड चेंज हो जाता है। जैसे अगर किसी पर्सन को ज़्यादा टेंशन है और वह साइकोट्रॉपिक सब्सटेंसेस का यूज़ कर रहा है तो उसका मूड और बिहेवियर चेंज हो जाएगा। एग्जाम्पल हो गया अल्प्राजोलम, नाइट्राजीपाम, बेंजोडाइजेपिन डेरिवेटिव जितनी भी ड्रग होती हैं आपकी वह इसके अंदर आती हैं। जैसे डाइजीपिन जो आपकी डाइजीपाम ड्रग आती है वह भी आपकी बेंजोडाइजेपाम डेरिवेटिव ड्रग के अंदर आ जाएगी। थर्ड डेफिनेशन है ओपियम। ओपियम पॉपी का जूस होता है। जो आपका ओपियम होता है, एक ओपियम पॉपी होता है, वह इसका जूस होता है। इसका बायोलॉजिकल सोर्स पेपेवर सोमनीफेरम होता है। जो आपने डी फार्म फर्स्ट ईयर के अंदर फार्माकोग्नोसी पढ़ा होगा तो आपने ओपियम ड्रग पढ़ी होगी, तो उसका जो बायोलॉजिकल सोर्स होता है वो इसमें होता है आपका पेपेवर सोमनीफेरम। तो जो आपका बायोलॉजिकल सोर्स ओपियम का होता है, ओपियम पेपेवर सोमनीफेरम से प्राप्त किया जाता है और इसके एक्सट्रैक्ट को बिना गवर्नमेंट की परमिशन से नहीं बेचा जाता है। जो आपके ओपियम का प्लांट होता है उससे जूस निकाला जाता है, उसके बाद उसको मार्केट में बेचा जाता है। तो जब तक गवर्नमेंट की परमिशन नहीं होगी तब तक ओपियम के जूस को नहीं बेचा जा सकता। आपके पास अगर लाइसेंस नहीं है तो आप ओपियम के जूस को नहीं बेच सकते। उसके बाद बात करते हैं गांजा। यह कैनबिस प्लांट के फ्लावर एंड फ्रूट से निकाला जाता है। एक प्लांट होता है कैनबिस प्लांट, उसके जो फ्लावर होते हैं और उसके जो फ्रूट्स होते हैं उसके अंदर से गांजा को निकाला जाता है। तो इस प्रकार से दोस्तों इसमें जितनी भी डेफिनेशन थी और इसमें एक डेफिनेशन और है, वह आपकी इम्पोर्टेंट डेफिनेशन है, वह क्या है, इलिक्ट ट्रॉफिक। इलिक्ट ट्रॉफिक क्या होता है हमने अच्छे से इसमें डिफाइन किया है। दोस्तों इसमें पहला पॉइंट है कोका प्लांट का कल्टीवेशन करना, opium plant and cannabis plant का कल्टीवेशन करना, इनकी सेल परचेज, ट्रांसपोर्टिंग जो आपकी ट्रांसपोर्टिंग होती है, वेयर हाउसिंग मतलब घर में स्टोर करना, और किसी भी प्रकार का इंटर स्टेट इंपोर्ट और इंटर स्टेट एक्सपोर्ट करना, यह सब इलिक्ट ट्रैफिक के रूल के अपोजिट होता है। देखिए दोस्तों, जितने भी आपके नारकोटिक ड्रग हैं और जितने भी आपके साइकोट्रॉपिक सब्सटेंसेस हैं, उनकी किसी भी प्रकार की ट्रांसपोर्टिंग करना, परचेज करना और इंटर स्टेट इंपोर्ट करना बिना लाइसेंस के, अगर आप बिना लाइसेंस के उनकी परचेजिंग कर रहे हैं, उनकी वेयर हाउसिंग कर रहे हैं, यानी घर में स्टोर कर रहे हैं, तो यह सब आपका इलिक्ट ट्रैफिक के अपोजिट होता है। यानी इलिक्ट ट्रैफिक क्या कहता है कि दोस्तों किसी भी प्रकार का, जैसे कोका प्लांट का आप कल्टीवेशन नहीं कर सकते बिना लाइसेंस के, ओपियम पॉपी का आप कल्टीवेशन नहीं कर सकते हैं, कैनिबस प्लांट का आप कल्टीवेशन नहीं कर सकते हैं, तो ये आपका इलिक्ट ट्रैफिक कहता है। अगर आप उसकी बातों को अपोजिट यानी वर्क कर रहे हैं तो ये आपका इलिक्ट ट्रैफिक के अपोजिट हो जाता है। फिर आता है प्रोहिबिशन कंट्रोल एंड रेगुलेशन, यानी कुछ प्रोहिबिशन दिए गए हैं और उनको कंट्रोल करने के लिए रूल भी दिए गए हैं, और कौन-कौन से आप यानी ट्रांसपोर्ट नहीं कर सकते, किस प्रकार से आप मैन्युफैक्चरिंग नहीं कर सकते हैं, कुछ प्रोहिबिशन दिए गए हैं। तो इसमें क्या-क्या दिया है, पहला आपका ए वाला पॉइंट है prohibition of certain operation as per section 8, यानी सेक्शन 8 के अनुसार बताया गया है कि कौन-कौन सी चीज़ें प्रोहिबिशन की गई हैं। तो पर्सन क्या-क्या नहीं सेल कर सकता है, नो पर्सन सेल, यानी पहला पॉइंट है कोई भी person coca, opium poppy, cannabis plant की खेती में इन्वॉल्व नहीं होना चाहिए, यानी जिसके पास लाइसेंस नहीं होता है। और उसके बाद कोई भी पर्सन इसको परचेज, मैन्युफैक्चर, ट्रांसपोर्ट और जो आपका ट्रांसपोर्ट हो गया, वेयर हाउस हो गया, इंपोर्ट नहीं कर सकता है। यानी दोस्तों जिसको गवर्नमेंट के द्वारा परमिशन नहीं दी गई है वह पर्सन ना किसी प्रकार के ट्रांसपोर्ट में इन्वॉल्व होगा, ना तो वेयर हाउस में इन्वॉल्व होगा और ना ही इंपोर्ट में इन्वॉल्व होगा। और उसके बाद बी पॉइंट दिया गया है power of central government to permit, control and regulate, यानी इसको कंट्रोल एंड रेगुलेट करने की जितनी भी पावर होती है, यानी जो सेंटर के अंदर होती है वह सेंट्रल गवर्नमेंट के पास होती है, और जो आपके स्टेट के अंदर होती है वह आपकी स्टेट गवर्नमेंट के पास होती है। तो दोस्तों इसमें यही बताया गया है कि जिस पर्सन के पास अगर लाइसेंस नहीं है तो वह किसी प्रकार का नारकोटिक एंड साइकोट्रॉपिक सब्सटेंस का ना तो ट्रांसपोर्ट कर सकता है, ना मैन्युफैक्चरिंग कर सकता है, किसी भी प्रकार की कोई भी प्रतिक्रिया नहीं कर सकता है। उसके बाद कुछ अथॉरिटीज़ बनाई गई हैं और कुछ ऑफिसर्स हैं, यानी जो आपका इस एक्ट है 1985 वाला, तो इसको कंट्रोल करने के लिए कुछ ऑफिसर्स बनाए गए, कुछ और अथॉरिटीज़ बनाई गई। तो जो आपका सिलेबस है उसमें ये टॉपिक दिया गया है, इसलिए हम इसको इस वाले वीडियो में कवर करेंगे।
तो सेंट्रल गवर्नमेंट इलिक्ट ट्रॉफिक को रोकने के लिए विभिन्न एक्शन लेती है। अभी हमने आपको बताया था इलिक्ट ट्रॉफिक क्या है। तो सेंट्रल गवर्नमेंट जो होती है वह इलिक्ट ट्रॉफिक को रोकने के लिए विभिन्न एक्शन लेती है। और पहला पॉइंट है नारकोटिक एंड साइकोट्रॉपिक ड्रग के मिसयूज़ को रोकने के लिए गवर्नमेंट विभिन्न कमेटी तैयार करती है। जो नारकोटिक होता है और जो साइकोट्रॉपिक ड्रग्स होती हैं उनके मिसयूज़ को रोकने के लिए गवर्नमेंट बहुत सी कमेटीज़ तैयार करती हैं। उन कमेटीज़ में विभिन्न ऑफिसर को नियुक्त किया जाता है। जब कोई कमेटी बनाई जाएगी तो उसमें ऑफिसर को नियुक्त किया जाएगा। उसके बाद सेकंड पॉइंट है, इसमें इंटरनेशनल कमेटी बनाई जाती है, यानी जो इंटरनेशनल लेवल पर इनका ट्रांसपोर्ट होता है तो उसके लिए इसमें इंटरनेशनल कमेटी भी बनाई जाती है, जो इंटरनेशनल स्तर पर ड्रग के एक्सपोर्ट एंड इंपोर्ट की देखरेख करती हैं। यानी जो इंटरनेशनल स्तर होता है, जहाँ पर इंटरनेशनल स्तर पर साइकोट्रॉपिक और जो आपकी नारकोटिक ड्रग होती हैं उनका ट्रांसपोर्ट किया जाता है और उनकी वेयर हाउसिंग की जाती है, तो उसको देखने के लिए इसमें इंटरनेशनल कमेटी भी बनाई जाती हैं। और जो स्टेट लेवल के होते हैं उसमें स्टेट लेवल की भी कमेटी तैयार की जाती हैं। फिर ऑफिसर्स कौन-कौन से होते हैं जो आपके सेंट्रल गवर्नमेंट के ऑफिसर्स होते हैं। पहला पॉइंट है गवर्नमेंट सेक्शन 4 के सब सेक्शन 3, यानी जो आपका गवर्नमेंट होती है वह सेक्शन 4 के सब सेक्शन 3 में जो आपका नारकोटिक एंड साइकोट्रॉपिक सब्सटेंस से रिलेटेड जितने भी ऑफिसर्स होते हैं और जितने भी कमिश्नर्स होते हैं उनको अपॉइंट करती है। यानी सेक्शन 4 के सब सेक्शन 3 के अनुसार गवर्नमेंट इनको नियुक्त करती है। और उसके बाद गवर्नमेंट अदर ऑफिसर को भी अपॉइंट करती है जो इस एक्ट में वर्क के लिए एलिजिबल होते हैं। इसमें गवर्नमेंट पहले कुछ बड़े ऑफिसर्स को भी नियुक्त करती है, उसके बाद कुछ छोटे ऑफिसर्स को भी नियुक्त करती है जो इस वर्क करने के लिए एलिजिबल होते हैं। और सेकंड पॉइंट है नारकोटिक कमिश्नर भी अपने अंडर में एक कमेटी तैयार करता है। जो नारकोटिक कमिश्नर होता है वह भी अपने अंडर में एक कमेटी तैयार करता है जिसमें कुछ सदस्यों को रखता है और उसके, उसको पावर भी देता है कि वह ड्रग को चेक कर सके, उनकी मैन्युफैक्चरिंग को चेक कर सके। तो इस प्रकार से दोस्तों इसके अंदर ऑफिसर्स को रखा जाता है। तो आपका इतना इम्पोर्टेंट टॉपिक ये वाला नहीं है, लेकिन जो आपकी पेनाल्टीज एंड ऑफेंसेस हो गए और जो आपका नारकोटिक एंड साइकोट्रॉपिक का इंट्रोडक्शन हो गया और उसमें बहुत से टॉपिक्स दिए गए थे, जैसे ऑब्जेक्टिव क्या होते हैं या आपके इम्पोर्टेंट टॉपिक हैं। तो जो आपके ऑफिसर वाला टॉपिक है इसको आप अच्छे से एक बार पढ़ लेना, ऑफिसर ऑफ सेंट्रल गवर्नमेंट, और उसके बाद जो अथॉरिटीज़ बनाई जाती हैं हमने इसमें डिफाइन किया है। फिर बात करते हैं पेनाल्टीज़ एंड ऑफेंसेस, यानी अगर कोई साइकोट्रॉपिक और नारकोटिक ड्रग का यानी गवर्नमेंट के खिलाफ कोई ट्रांसपोर्ट करता है, मैन्युफैक्चरिंग करता है, तो उस पर क्या-क्या पेनाल्टीज़ लग सकती हैं, तो उसके बारे में बात करेंगे हम।
तो क्लॉज वन क्या है? जो person poppy, poppy straw, opium, coca plant, coca leaves, इन सब की बिना परमिशन के मैन्युफैक्चरिंग कर रहा है, यानी उसके पास परमिशन नहीं है और वह मैन्युफैक्चरिंग कर रहा है, इंपोर्ट कर रहा है, एक्सपोर्ट कर रहा है और उस पर्सन के पास गवर्नमेंट ने लाइसेंस नहीं दिया है, तो उस पर्सन पर क्या पेनल्टीज लग सकती है? तो उसको दस साल की जेल और एक लाख रुपए तक का जुर्माना पड़ सकता है। यानी उसको दस साल की जेल हो सकती है और एक लाख तक रुपए का जुर्माना भी पड़ सकता है। क्लॉज टू में गांजा से रिलेटेड केस में अगर कोई केस गांजा से रिलेटेड केस है तो उसमें क्या पेनाल्टी होगी? उसमें पाँच साल की उसको जेल हो सकती है और पचास हज़ार रुपये का जुर्माना भी उस पर्सन पर लग सकता है। फिर क्लॉज थ्री क्या है आपका? यानी आपके पास लाइसेंस है और आपके पास उचित रिकॉर्ड नहीं है तो आपको क्या पेनाल्टी लग सकती है? आपके पास लाइसेंस तो है बट उसका उचित रिकॉर्ड आपने बनाकर नहीं रखा है तो आपको पाँच साल की जेल और फाइन पड़ सकता है। तो दोस्तों, जो नारकोटिक ड्रग और साइकोट्रॉपिक सब्सटेंस जो आपका एक्ट है उसके अंदर जितनी भी पेनाल्टीज़ थी उसको हमने कवर किया और पूरे चैप्टर में जितने भी आपके सिलेबस के अंदर टॉपिक थे उसको हमने कवर किया। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, अपने दोस्तों को शेयर कर देना। अगर आपको मेरे व्हाट्सएप ग्रुप से ऐड होना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, आप वहां से जाकर ज्वाइन हो जाइए। धन्यवाद दोस्तों।